नमस्कार दोस्तों आप सभी को सागत है हमारे यूटूब चैनल सिच्छा सबकों में पिछले वीडियो में हमने देखा था घातांग क्या होते हैं घातांग के बारे में हमने पढ़ता आज हम पढ़ेंगे घातांग के नियम कातांग के नियम क्या होते हैं हम पहले एक स्प्रिन करते हैं माली जी को संख्या है ठीकी पावर टू इंटू इंटू थिरी इंटू थिरी इंटू दो 3 into 3 into 3 into 3 into 3 into 3 कितना हो यह थिरी की पावर 7 यह फिरी की पावर 5 प्लस 2 अब माल लेते हैं यह M है और यह N है 3 की पावर M और 3 की पावर N तो यह क्या हो गया 3 की पावर M प्लस N 3 क्या है माल लीजी A है आधा यह क्या हो गया 3 की पावर M प्लस N ठीक है नहीं इसका मतलब क्या है अगर यह कोई 3 की सुन्यूत्तर संख्या है 3 की पावर M एन एन दो गहनात्मक पुड़ांक है पुड़ांक है तो एक की पावर M इन टो एक की पावर N इस इकल टो एक की पावर M प्लस N ठीक नहीं यह क्या हो गया नियम एक अगर एक हमार पास एक संख्या है ए जो सुन्यूत्तर है मतलब जो शुन्य नहीं है उसकी पावर M और दूसकी पावर N को मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या हो जाएगा इसकी में दूसरे एक जाने धे नहीं यह क्या मिल्टिप्लिकेशन गरां दो संख्याओं करें न हम क्या करते हैं इनको डिवीजिटन करते हैं न मैं सब्राइब इसको रह ने जाए है कि अगर एक ही पावर M divided by a की पावर N हम इसे दो लेते हैं पहला अगर M is greater than N ठीक एक्जामपल ले लेते हैं माल दीजे हमारे पास कोई सेंग है 2 की पावर 5 divided by 2 की पावर 3 ठीक है न यहां वह समझा रहा हूं से एक्जामपल थे ठीक है टो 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 टू टू टो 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 टिदाएड प्योड़ टो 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 टिक इस हित्वáriaं कितना वत्चाल टो यानीट की पावर टू बैद लेदेगे अँगर दिकभान पहल पावर 5 माईनस 3 ठीक अंब यह a hacking यह तक एउ-स- l'f1 3 n क्या है 3 तो यह क्या हो या एक है 2 तो यह क्या हो जाएगा यानि कि हम इसे ले सकते हैं a की पावर m-n ठीक है नहीं तो क्या है अगर एक सुन्योत्तर संग क्या है एक पावर m divided by a की पावर n is equal to क्या है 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 यह की पावर m-n ठीक है एक जामपल से समझ में आगिया अब हमारा कोश्चन यह है लेकिन यह दी n is greater than m n is greater than n बड़ा है यह बड़ा है m से तब क्या होगा एक्जामपल ले लेते हैं 3 की पावर 3 divided by 3 की पावर 4 ठीक है ना 3 into 3 into 3 divided by 3 into 3 into 3 into 3 इससे यह तिंकड़े बचा कितना 1 upon 3 यानि की 1 upon 3 की पावर 1 यानि की 1 upon 3 की पावर 4 minus 3 यानि की 1 upon 3 की पावर n minus n ठीक है ठीक है तो यह दी n is greater than m यह दी n is greater than m then a की पावर m divided by a की पावर n is equal to 1 upon a की पावर n minus m ठीक है अब देखिए हमने दोनों चीज कर लिए है गुणा भी कर लिए डिवाइड भी कर लिए है अब तीसी चीज क्या आती है इसमें हम इसी की पावर करते हैं यदि हम a की पावर m उसकी पावर n वो तब क्या होगा अभी तरह हमने क्या करा एक की पावर m into a की पावर n फिर अपने करा एक की पावर m divided by a की पावर n अब हम कर रहें एक की पावर m की पावर n तब क्या होगा सोचे थोड़ा से क्या हो सकता है क्या होगा इसमें कि एक की पावर m multiply by a की पावर n तो यह क्या होगा इसमें multiply हो जाएंगी अब इसको एक्जाम्पल से देख लेता है ठीकि ना कि एक की पावर 2 की पावर 3 कि एक की पावर 2 कि उसकी पावर 3 तो इसको कैसे करते हैं कि एक की पावर 2 कि इसको क्या होगा तीन बाल एक ना हम एक पावर 2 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 कितना हो गया तू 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 त एक पावर 2 प्लस 2 प्लस 2 कितना और एक पावर 6 जा फिर में एक पावर 2 इंटू 3 कितना आगे एक पावर का में स्कावर एंटू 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 और एक प्लस 2 पॉ पावर तर्फ है कि पावर एंटू है कि नकितने हम क्या अंगे एक पावर एंटू एन का फॉर्मुला यान गी एक पावर m into n जानी चाह और या एक य्या कितना है खार टू अपउन 5 की पावर 2 into 3 कि तुपन तो आपन फाइब की पावर 6 बैस अब कितना उता दो दूनी चाह जो निया तो निए तो आज हम घातांके नियम पड़े अभी तरह ने चार नियम पड़ लिया पहले हमने पड़ा हो एंसे तब क्या होता है हम बड़ा हो एंसे तब क्या होता है एक हमने पढ़ ला हम जब दonों के multiply करते हैं अब एक होता है की शुन्य घातांक क्या होता ह। अब एक वता है शून नी घातांग ठीकिन है अब क्या है एकी पावर एम डिवाइड़ बाई एकी पावर एन ठीकिन गहीं कर रहे हैं लोग तो क्या हो लिए एकी पावर एम मानस एन यह जादी हमेगे इजिगल टू एन न लोग एकी पावर एम डिवाद़ बाई एकी पावर एम इसगे लेकी पावर एम माईनस एन एम से की इतना हो गया वन इसके एकी पावर गजीरो यानि कि किसी संख्या का सुनिक हतांक ऐगा एक पावर जीरो है तो वन हो चितनी हो घीरो है तो इसका जो वेल्यों कितनी होगे वन ठीक है नहीं आज हमने बड़ा घातांग के नियम के बारे में अगले अगले लाइक वीडियो में हम कुछ सवाल करने की कोशिस करेंगे आई होप कि आप सभी की संज में आयोगा थेंक यू फेली मच